जय माता रानी भक्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर Sandeep bhakti Gyan Ganga में। भक्तों, आप सभी को नवरात्रि पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भक्तों, सब लोग बहुत अच्छे से होंगे, ये कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। भक्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि पहले दिन का पूजा मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था, वैसे ही पूजा करना है, कैसे सब कुछ आपको चौकी लगानी है, क्या क्या करना होता है, हर चीज़ मैंने आपको डिटेल में बताई थी। तो देखिए, दूसरे दिन मतलब दूसरा दिन से लेकर नौ दिन तक हम रोज़ पूजा कैसे करेंगे, इसमें अष्टमी और नवमी के दिन आप विशेष तरीके से हवन कैसे कर सकते हैं, अगर आप डेली हवन नहीं करते हैं वो बताएंगे। तो देखिए, जैसे हम यह पूजा कर लेते हैं, पूजा करने के बाद जब हमारा दीपक शांत हो जाता है, एक सवा घंटे के बाद में आप भोग प्रसाद हटा दीजिएगा ताकि आप सभी को प्रसाद में बांट दें। और जो फूल पत्तियां हैं ये हमें हटा लेनी होती है शाम के समय। और इस तरह से जो भी चीज़ें आप रख स्थापित किए हैं ना, वो हिलनी डुलनी नहीं चाहिए। इस तरह से हमें सभी चीज़ें हटानी है। और ये दीपक को हम हटा देंगे और जो फूल पत्तियां हैं ना, ये आप इकट्ठा एक पॉलीथीन में करते रहें ताकि जब आप नौवें दिन या आखिरी दिन विसर्जन करेंगे ना, तो आप ये सारे भूमि विसर्जन, जल विसर्जन कर सकते हैं। और देखिए, हमने कोई भी चीज़ हटाई नहीं है, जैसे हमने सामग्री रखी, श्रृंगार की सामग्री, दक्षिणा, कलश स्थापना की है या फिर गणपति जी बिठाए हैं, उन्हें हिलाना नहीं है। इसी तरह से पूरे नौ दिन तक रहेंगे। बस एक साफ कपड़े से चौकी को झाड़ दीजिएगा और मंदिर में झाड़ू नहीं लगाना है, सिर्फ पोछा लगाना है, क्योंकि झाड़ू नहीं लगाई जाती है मंदिर में, इस बात का ध्यान रखिएगा। उसके बाद में हम फिर से नया दीपक ले लेंगे, धूप दीप की स्थापना करेंगे, जल का हम यहाँ पर छींटा लगा देंगे। तो इस तरह से हमें जो है पूजन करना है शाम के समय। पहले दिन की पूजा मैंने आपको दिखाई थी सुबह सुबह में कैसे की थी और शाम के समय हमें कैसे पूजा करनी होती है, डेली हमें सुबह शाम की पूजा कैसे करनी है वो विधि मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इस तरह से हमें जल का छींटा लगाना है और फिर हम यहाँ पर गणेश जी को रोली का टीका लगाएंगे, चंदन रोली का टीका लगाएंगे और अक्षत समर्पित करेंगे। तो इसी तरह से हमें जो है पूजन करना है। जो भी इसमें भोग प्रसाद आप अर्पित करते हैं ना, वो फलाहारी भोग प्रसाद अर्पित करना होता है। अक्षत समर्पित करेंगे, माता को रोली का टीका लगाया है और उसके बाद जो हमने सिंपल सा जो दीपक स्थापना की है, अगर आपने अखंड दीपक रखा है तो आप उसे संभाल लीजिएगा, उसमें घी तेल अगर कम है तो उसे तेल भर दीजिएगा, जलते रहना चाहिए पूरे नौ दिन तक। और हमने जो कलश की स्थापना की थी, जल भर के रखा, उसका भी हमने पूजन करा है, दीपक का भी पूरे विधि विधान से पूजन किया है। और फिर हम गणेश भगवान को दूर्वा समर्पित समर्पित कर देंगे। तो देखिए, जैसे आप पहले दिन दुर्वा अर्पित करते हैं, यदि आप शाम को नहीं अर्पित करना चाहते हैं तो दुर्वा जो है बासी नहीं मानी जाती है, आप दोबारा से उस दुर्वा को चढ़ा सकते हैं। माता रानी को हमने गुड़हल का फूल समर्पित किया है और गुलाब का फूल समर्पित कर देंगे। जो भी आपके पास फूल हो वो आप समर्पित कर दीजिएगा। नवरात्रि के दिनों में माता रानी को कम से कम एक गुड़हल का फूल आप जरूर से अर्पित करें, क्योंकि गुड़हल का फूल माता रानी को अत्यधिक प्रिय होता है। उसके बाद में हम यहाँ पर धूप दीप दिखा देंगे आप यहाँ पर जय माता दी, जय माता दी जरूर से बोलें। और इस तरह से जो है हमें धूप दीप आरती करनी होती है। जो भी आप भोग प्रसाद अर्पित करेंगे, फलाहारी ही भोग प्रसाद अर्पित करना है, इसमें अन्न का भोग प्रसाद नहीं लगाया जाता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और विशेष जो भोग प्रसाद होता है माता का, बताशा और लौंग क्या जोड़ा रख करके माता को भोग लगाया जाता है। इसी तरह से हमें जो है अगले दिन भी सुबह में भी इसी तरह से पूजन करना होता है। और देखिए हमने गणपति जी को जनेऊ और कलावा अर्पित नहीं किया है। आपने अगर पहले दिन अर्पित किया है तो आप रहने दीजिएगा बाकी नौ दिनों तक, और नौवें दिन आप जनेऊ और वस्त्र रूपी कलावा दोबारा से अर्पित कर सकते हैं। ऋतु फल आप अर्पित कर दीजिएगा, जल का भोग लगा दीजिएगा इस प्रकार से। तो देखिए अगर आप मीठा पान नवरात्रि में डेली चढ़ाते हैं तो चढ़ा दीजिएगा, नहीं तो आप नौ जो नौवीं होती है, अष्टमी और नौवीं होती है, उस दिन आप लो जो है मीठा पान जरूर से अर्पित कीजिएगा। और एक आप छोटी सी अग्यारी जरूर से कर लीजिएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर कपूर जलाई है, कहीं कहीं गोबर का उपला सुलगा करके उसमें पूर्ण आहुति दी जाती है। तो हम डेली हम छोटा हवन कैसे करेंगे वो मैं दिखा रही हूँ। तो देखिए मैंने कपूर जलाई, उसमें लौंग का जोड़ा और बताशा जो आपने भोग लगाया था वो अर्पित कर देंगे और इसी से ही हम आरती कर लेंगे। आप चाहें तो अलग से भी आरती कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ कपूर से आरती कर रही हूँ। तो आप ओम दुम दुर्गाए नमो नमः या अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, हम सब उतारे तेरी आरती ओ मैया, हम सब उतारे तेरी आरती। इस तरह से ये आरती गा करके आप अपनी आरती पूरी कर लीजिएगा। और इसी तरह से हमें सुबह शाम इसी सिंपल वे में पूजन करना होता है। और यहाँ पर आरती को ठंडा कर देंगे। यदि आपने ज्वारे उगाए हैं तो ज्वारों में जल जरूर से सींच दीजिएगा। और अगर आपने कलश की स्थापना की है उसमें भी धूप दीप आरती जरूर से कीजिएगा। इस तरह से हमें क्षमा प्रार्थना मांग लेनी होती है। और देखिए जब हमारा दीपक शांत हो जाता है ना, तो कुछ ही देर के बाद में हमें यहाँ से भोग प्रसाद हटा देना होता है, परिवारजन में बांट देना होता है, आस पड़ोस में बांट देना है और आप भी स्वयं भी इस प्रसाद को खाइएगा। तो I hope आपको यह सुबह शाम की नवरात्रि में पूजा विधि पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में जय माता रानी।